Hello student, good morning, welcome to our channel ASP classes. कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप सब लोग स्वस्थ होंगे, सुरक्षित होंगे। आज हम जो है ट्वेल्थ क्लास की बायोलॉजी के यूनिट फर्स्ट के एमसीक्यूज करेंगे, क्योंकि आप लोगों के एग्जाम, कई बच्चे जो बिहार बोर्ड से हैं, यूपी बोर्ड से हैं, उन लोगों के एग्जाम जो है वो एक फेब से हैं, है ना। तो इस कारण जो है हम लोग unit first unit wise MCQs करेंगे। और हिंदी मीडियम वाले बच्चे टेंशन ना लें, उनको मैं हिंदी में भी बोल के बता दूंगी इन एमसीक्यूज को। तो सब लोगों को आंसर करना है और कॉन्सेप्ट को समझते हुए चलना है, ठीक है। यूनिट फर्स्ट जो है वो रिप्रोडक्शन वाली है, जनन वाली है। इसमें तीन चैप्टर हैं, how to sorry sexual reproduction in flowering plants, उसके अलावा कौन सी यूनिट है, ह्यूमन रिप्रोडक्शन और रिप्रोडक्टिव हेल्थ। ये तीन चैप्टर हैं, इन तीनों के हमको एमसीक्यूज करने हैं। तो देखो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट आप लोगों के सामने है, what is the male reproductive organ of flower. तुम्हें फ्लावर की स्ट्रक्चर सबको आनी चाहिए। ये देखो, ये है फ्लावर, स्टिग्मा, स्टाइल और ओवेरी। इसके अलावा ये क्या है, बाह्य दलपुंज, दलपुंज, पुमंग और जायांग। इंग्लिश में बोले तो सेपल, पेटल, एंड्रोशियम, स्टेमन या फिर गाइनोशियम यानी पिस्टिल, ठीक है। तो इनमें से कौन जो है मेल रिप्रोडक्टिव पार्ट है फ्लावर का, स्टिग्मा, एंथर, ओवरी या फिर स्टाइल। तो सही आंसर क्या होगा, एंथर। एंथर जो है वो मेल पार्ट बनाता है और एंथर के नीचे की तरफ क्या होता है, फिलामेंट। दोनों के जुड़ने से क्या बनता है, स्टेमन। क्या बनेगा, स्टेमन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the process of pollen grain transfer from the anther to stigma of flower is called. कि पोलन ग्रेन का यानी पराग कण का वर्तिकाग्र से कहां जाना, परागकोश से कहां जाना, वर्तिकाग्र पर। इस प्रक्रिया को हम बोलते हैं परागण, इंग्लिश में बोलेंगे पोलिनेशन। फर्टिलाइजेशन ऑप्शन बी है पोलिनेशन, ऑप्शन सी है जर्मिनेशन और ऑप्शन डी है क्या है बेटा, ओवुलेशन। तो सही आंसर क्या होगा, पोलिनेशन यानी परागण। और तुम लोगों को ये चीज पता होगी कि परागण जो है वो दो तरीके का होता है, स्वपरागण और परपरागण। स्वपरागण भी दो तरीके का है, जैसे ऑटोगैमी और गाइनेटोगैमी। अगर एक ही पुष्प के परागकण उसी पुष्प के वर्तिकाग्र पर गिर रहे हैं तो हम उसे बोलेंगे ऑटोगैमी। और अगर एक ही पुष्प के परागकण किसी दूसरे पुष्प के, पौधा एक ही है लेकिन परागकण जो है एक पुष्प के परागकोश से निकल के किसी दूसरे पुष्प के वर्तिकाग्र पर गिर रहे हैं तो उसे हम बोलेंगे सजात पुष्पी परागण यानी गाइनेटोगैमी, ठीक है। ये चीज आप लोगों को पता होनी चाहिए। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं। Which of the following is a not a method of self pollination in flower. कि सेल्फ पोलिनेशन का इनमें से कौन सा मेथड नहीं है, कौन सेल्फ पोलिनेशन शो नहीं करता, क्लिस्टोगैमी, विंड पोलिनेशन, गाइनेटोगैमी या ऑटोगैमी। सही आंसर क्या होगा, विंड पोलिनेशन। हवा द्वारा जो परागण होता है वो सेल्फ पोलिनेशन को शो नहीं करता। सेल्फ पोलिनेशन में एजेंट की रिक्वायरमेंट नहीं होती। और एक चीज़ और पता करना, पता होनी चाहिए कि विंड पोलिनेशन को क्या बोलते हैं, एनीमोफिली।
हवा द्वारा होने वाले परागण को हम क्या बोलेंगे? एनिमोफिली। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, in which part of the flower pistil does fertilized occur, कि फ्लावर के कौन से पार्ट में फर्टिलाइजेशन होता है? आप लोगों को ये पता होना चाहिए बेटा फर्टिलाइजेशन क्या होता है। Fusion of male and female gamete, यानी नर युग्मक व मादा युग्मक के मिलन को ही हम निषेचन बोलते हैं। तो मानव में ये कहाँ होता है? डिंब वाहिनी यानी फिलोपियन ट्यूब में। उसके अलावा ये पुष्पों में कहाँ होता है? तो याद रखना ओवेरी में। तो ऑप्शन ओवेरी में भी कहाँ? ओव्यूल में। ऑप्शन ए है ओवरी, स्टाइल, स्टिग्मा या ओव्यूल। तो the correct answer is ovule. ठीक है, बीजांड में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the fusion of male and female gamete during sexual reproduction in flowering plants lead to the formation of, कि अगर सेक्सुअल रिप्रोडक्शन हो जाएगा उसके बाद में, यानी male gamete and female gamete दोनों जुड़ेंगे। मेल गैमेट क्या होता है भाई? पोलन ग्रेन यानी परागकण, और फीमेल गैमेट क्या होता है? अंड कोशिका यानी एग सेल। दोनों के मिलने से क्या बनेगा? एम्ब्रियो या फिर जाइगोट। जाइगोट आगे चल के क्या बनाता है? एम्ब्रियो। तो ऑप्शन ए है एम्ब्रियो, जाइगोट, एंडोस्पर्म या फिर सीड। तो सही आंसर क्या होगा? जाइगोट। जाइगोट आगे चल के क्या बनाता है? भ्रूण, एम्ब्रियो। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the phenomena where a single, एक second, a single pollen grain germinate and produce two male gamete. ऐसा फिनोमिना, उस प्रक्रिया को क्या कहते हैं जिसमें एक नरयुग्मक दो नरयुग्मकों में टूटता है, यानी परागकण जो है उसमें एक कोशिका दो नरयुग्मकों में टूटती है, उसे क्या कहते हैं? तो ऑप्शन ए है binary fission, double fertilization, single pollen grain germinate and produce two male gamete, bipolar division या ट्रिपल फ्यूजन। तो उसे हम क्या बोलेंगे? बाइनरी फिजन। ठीक है, यानी एक जो नरयुग्मक है वो किसमें टूटेगा? दो नरयुग्मकों में। ठीक है, और ये दोनों नरयुग्मक आगे चल के क्या बनाएंगे? डबल फर्टिलाइजेशन करेंगे और जाइगोट और प्लस में क्या बनाएंगे बेटा? भ्रूण कोश, भ्रूण पोष बनाएंगे यानी एंडोस्पर्म, है ना। चलो आगे देखते हैं, which part of the embryo sac nourish the developing embryo, कि एम्ब्रियो शेक का कौन सा पार्ट जो है वो डेवलपिंग एम्ब्रियो को न्यूट्रिशन प्रोवाइड करता है। नोरिशमेंट का मतलब क्या है? पोषण प्रदान करता है। भ्रूण पोष को पोषण कौन प्रदान करता है, ये पूछ रहा है आप लोगों से। तो ऑप्शन ए देखो, सिनर्जिट, एंटीपोडल, एग सेल या सेंट्रल सेल। तो याद रखना सिनर्जिट सेल्स जो हैं वो क्या प्रोवाइड करती हैं? भोजन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which of the following is not a reproductive part of flower, कि इनमें से फूल का जनन अंग कौन सा नहीं है। जो चार ऑप्शन दे रखे हैं उनमें से कौन सा फूल के जनन अंग नहीं है। तो ऑप्शन ए क्या है? सेपल यानी बाह्य दलपुंज, पेटल दलपुंज, स्टेमन का मतलब पुकेसर और स्टाइल का मतलब क्या है? वर्तिका।
तो जनन अंग कौन नहीं है इनमें से? सेपल और पेटल, ठीक है। तो सही आंसर क्या हो जाएगा? सेपल। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the edible part of the mango fruit is, कि जो आम तुम लोग खाते हो उसमें खाने योग्य हिस्सा कौन सा होता है। देखो तुम्हारे एनसीईआरटी में कॉन्सेप्ट दे रखा है ट्रू फ्रूट्स और फॉल्स फ्रूट, सही और गलत। सही फल कौन से होते हैं? ऐसे फल जिसके अंदर ओवेरी यानी अंडाशय खाने योग्य हिस्सा होता है, उसको हम बोलते हैं ट्रू फ्रूट्स। लेकिन अंडाशय के अलावा किसी और हिस्से को अगर हम खा रहे हैं तो वो है false fruit. For example apple, सेब में हम किस हिस्से को खाते हैं? थैलेमस को खाते हैं, तो ये एक फॉल्स फ्रूट है बेटा। उसी प्रकार पूछ रहा है मैंगो के अंदर खाने योग्य हिस्सा कौन सा होता है, तो सही आंसर याद रखना मीजोकार्प। क्या होगा? मीजोकार्प। बाह्य त्वचा और अंतः त्वचा के बीच में एक कार्प पाई जाती है, मीजोकार्प, जो कि खाने योग्य हिस्सा होता है मैंगो का, ठीक है। चलो आगे देखो, Which of the following is a non endospermic seed, इनमें से कौन जो है वो नॉन एंडोस्पर्मिक सीड है। पहली चीज तो आपको ये पता होनी चाहिए एल्ब्यूमिनस, देखो मैं लिख रही हूँ एल्ब्यूमिनस व नॉन एल्ब्यूमिनस बीज कौन से होते हैं। तो एल्ब्यूमिनस कौन से होते हैं? जिनमें जो है भ्रूणपोष शेष रह जाता है, भ्रूणपोष यानी एंडोस्पर्म बच जाता है, ठीक है। और नॉन एल्ब्यूमिनस कौन से होते हैं? जिसमें नहीं बचता। तो इसका उदाहरण क्या होगा? पी और ग्राउंड नट, है ना, इसमें एंडोस्पर्म नहीं बचता। और जिनमें बच जाता है, फॉर एग्जाम्पल कैस्टर हो गया, मेज हो गया, मक्का हो गया, है ना, इनमें एंडोस्पर्म जो है वो बच जाता है। कोकोनट के अंदर भी जो है यानी नारियल का पानी जो हम पीते हैं उसमें न्यूक्लियर एंडोस्पर्म पाया जाता है, यानी केंद्रीय भ्रूणपोष, क्योंकि हम जो है उसके अंदर एंडोस्पर्म भ्रूणपोष बच जाता है। देखो भ्रूणपोष क्या होता है, भ्रूण को पोषण प्रदान करने के लिए द्विनिषेचन द्वारा बना गया पदार्थ, उसी को हम भ्रूणपोष बोलते हैं। अब कई बार भ्रूण इसको कम्प्लीटली कंज्यूम कर लेता है, कई बार नहीं कर पाता। जब कम्प्लीटली कंज्यूम कर लेता है, पूरा खा लेता है, उसको हम बोलते हैं नॉन एल्ब्यूमिनस। और जब पूरा बच जाता है, थोड़ा हिस्सा बच जाता है, उसको हम बोलते हैं एल्ब्यूमिनस, ठीक है। तो सही आंसर क्या होगा? पी, ठीक है। तो याद रखना मटर। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which of these is not a part of the female reproductive system. मादा जनन अंग आप लोगों को बनाना आता होगा, तो इनमें से कौन उसका पार्ट नहीं है? ओवेरी, फेलोपियन ट्यूब, ये दोनों तो है, यूट्रस भी है, प्रोस्टेट ग्लैंड जो है वो नर में पाई जाती है, तो ये जो है मादा जनन का भाग नहीं है। मेरे को इस क्वेश्चन का आंसर करो कि व्हाट इज सीमेन, सीमेन क्या होता है और ये कौन कौन सी ग्रंथियों यानी ग्लैंड्स के स्राव से बनता है। आप लोग मेरे को इसका आंसर कमेंट में करोगे, क्योंकि आपने मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम अच्छे से पढ़ा होगा, है ना।
क्योंकि अभी तो एग्जाम आ रही है तो अच्छे से पढ़ाई होगा। मेल रिप्रोडक्टिव सिस्टम में एक क्वेश्चन पूछ रही हूँ कि सीमेन क्या होता है और इसमें कौन-कौन सी ग्लैंड का सिक्रेशन शामिल होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the primary sex organ in, in male are, कि मेल में देखो दो तरीके के सेक्स ऑर्गन होते हैं, प्राइमरी जो कि गैमेट बनाते हैं यानी युग्मक निर्माण करते हैं, और दूसरे होते हैं बेटा सेकेंडरी जो कि उन युग्मकों को आगे भेजने के लिए रास्ता दिखाते हैं, ठीक है। तो प्राइमरी कौन होता है, हमेशा याद रखना टेस्टिस। कौन होते हैं? टेस्टिस। एपिडिडाइमिस नहीं होगा, वोस डिफरेंस भी नहीं होगा और सेमाइनल वेसाइकल भी नहीं होगा। अच्छा मेरे को बताओ, सर्जिकली, सर्जिकली अगर मैं मेल के अंदर क्या कर दूं, उसे सर्टाइल कर दूं, तो ऑपरेशन के लिए जो टर्म यूज की जाती है मेल में उसे हम क्या बोलते हैं और वो कौन से हिस्से में कट लगा के किया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the process of formation of mature sperm call is. देखो मैच्योर स्पर्म सेल्स के बनने को क्या कहते हैं? स्पर्म्स जो हैं वो शुरू में मैच्योर नहीं होते, मेटामॉर्फोसिस के बाद में वो मैच्योर बनते हैं, उनमें टेल का फॉर्मेशन होता है। और स्पर्म बनते किससे हैं? प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट सेल। होता क्या है, प्राइमरी स्पर्मेटोसाइट जो है वो क्या करती है, अपने साइज को इंक्रीज करती है, फिर उनमें डिवीजन होता है मियोसिस फर्स्ट यानी अर्धसूत्री प्रथम, उससे दो कोशिकाएं बनेंगी द्वितीयक स्पर्मेटोसाइट कोशिकाएं, उनमें फिर से क्या होगा, मियोसिस द्वितीय है ना, यानी मियोसिस सेकंड अर्धसूत्री द्वितीय विभाजन होगा, जिससे हमें बनेंगे स्पर्मेटोजोआ। फिर उनमें कायांतरण के फलस्वरूप चार जो हैं वो क्या बनेंगे, शुक्राणु। तो ये बोल रहा है कि इसके फॉर्मेशन को क्या कहते हैं, ऊजेनेसिस। ऊजेनेसिस तो अंड निर्माण को कहते हैं, ओवुलेशन अंडोत्सर्ग भी नहीं कहते। इसका सही आंसर क्या होगा, स्पर्मेटोजेनेसिस, शुक्राणु जनन। हिंदी में इसको क्या बोलेंगे, शुक्राणु जनन, ठीक है, लिख देते हैं। शुक्राणु जनन किसे कहते हैं, शुक्राणु निर्माण की प्रक्रिया को। होती किससे है ये, प्राथमिक स्पर्मेटोसाइट कोशिकाओं से होती है शुक्राणु जनन, ठीक है, कहते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, दिखाई दे रहा होगा, fertilization in human occur in. अभी मैंने बताया था कि मानव में फर्टिलाइजेशन कहाँ होता है, डिंब वाहिनी में यानी फेलोपियन ट्यूब में। उसके भी कौन से हिस्से में, एम्पुला वाले हिस्से में, क्योंकि एम्पुला, इस्थमस, इसके कई पार्ट होते हैं ना फेलोपियन ट्यूब के। यूट्रस में इम्प्लांटेशन होता है और फेलोपियन ट्यूब में फर्टिलाइजेशन होता है। तो सही आंसर होगा फेलोपियन ट्यूब। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the hormone responsible for the development of secondary sexual character in male. कौन सा ऐसा हार्मोन है जो कि नर के अंदर, अंदर जो है द्वितीयक लैंगिक लक्षणों का विकास करता है? देखो मादा हार्मोन और नर हार्मोन आप लोगों को याद होने चाहिए। मेल हार्मोन कौन से कौन से होते हैं, टेस्टोस्टेरोन और एंड्रोजन।
फीमेल हार्मोन कौन से होते हैं? प्रोजेस्ट्रॉन और एस्ट्रोजन। तो ये चारों जो हार्मोन है ये नर और मादा में द्वितीय गौण लैंगिक लक्षणों का विकास करते हैं, जैसे दाढ़ी मूछ आना, आवाज का पतली मोटी होना, ब्रेस्ट डेवलपमेंट होना, बॉडी पे हेयर ग्रो होना, प्यूबिक हेयर ग्रोथ होना, ये सब जो हैं कैसे होते हैं? द्वितीयक लैंगिक लक्षणों के कारण होते हैं और ये 13 से 14 की उम्र में देखने को मिलते हैं। तो इसका आंसर क्या होगा? एस्ट्रोजन नहीं, प्रोजेस्ट्रॉन भी नहीं, टेस्टोस्टेरोन। सही आंसर क्या होगा? टेस्टोस्टेरोन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the menstruation cycle in female is regulated by the hormone. कि लड़कियों में जो मद चक्र आता है 1 से 28 दिन का होता है और ये चक्र जो है वो कौन सा हार्मोन नियंत्रित करता है? देखो टोटल 4 हार्मोन होते हैं, F S H, L H, progesterone और एस्ट्रोजन। देखा जाए तो ये चारों ही हार्मोन मद चक्र को नियंत्रित करते हैं, लेकिन क्वेश्चन की डिमांड के बेस पे हम देखते हैं सही आंसर क्या होगा। ऑप्शन ए है एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन, ऑप्शन बी है follicle stimulating hormone and luteinizing hormone, C है ल्यूटेनाइजिंग हार्मोन एंड टेस्टोस्टेरोन और डी है प्रोलैक्टिन एंड ऑक्सीटोसिन। तो सही आंसर क्या होगा? एस्ट्रोजन और प्रोजेस्ट्रॉन का मेन रोल होता है इसको बैलेंस करने के लिए। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the release of mature egg from the ovary is known as. अब मान लो ये एग है, है ना, ओवरी है, इस ओवरी में फोलिकल्स बनते हैं, पुटक बनते हैं बेटा। और तुम्हें पता है पुटकों का डेवलपमेंट तुम्हारे प्रैक्टिकल में भी ये इंपॉर्टेंट है टॉपिक, टीएस ऑफ ओवरी के ऊपर क्वेश्चन बहुत ज़्यादा अच्छे से पूछता है एग्जामिनर, तो याद रखना। ओवरी यानी अंडाशय, अंडाशय में किसका डेवलपमेंट होता है? पुटकों का, यानी फोलिकल का। सबसे पहले फोलिकल बनते हैं प्रीमोडियल फोलिकल। ये फोलिकल का जो नंबर है at the time of birth he decide हो जाता है कि लड़कियों में कितने फोलिकल बनेंगे, है ना। अब फोलिकल जो है वो प्रीमोडियल फोलिकल ग्रो करेंगे प्राइमरी फोलिकल, प्राइमरी फोलिकल से कन्वर्ट होंगे सेकेंडरी फोलिकल। सेकेंडरी फोलिकल में क्या होता है कि बाहर एक लेयर पाई जाती है जिसको हम बोलते हैं theca externa and theca interna. अब सेकेंडरी फोलिकल किसमें कन्वर्ट होगा? Tertiary follicle. टर्सरी फोलिकल में क्या विशेष बात होगी कि उसके अंदर एक कैविटी मिलेगी जिसको हम बोलेंगे एंट्रम कैविटी। अब ये टर्सरी फोलिकल आगे चल के किसमें परिवर्तित होगा? Graafian follicle. और ग्राफियन फोलिकल बेटा ब्रस्ट होगा at the time of ovulation, अंडोत्सर्ग के समय, यानी मेंस्ट्रुएशन साइकिल के 14वें दिन अंड कोशिका बाहर आती है। समझ में आया? तो अगर कोई कपल है और उनको बच्चा प्लान नहीं करना, उनको नहीं करना बच्चा, तो 10 से लेके 17 दिन तक जब पीरियड्स आते हैं, 1 से 28 दिन का साइकिल होता है, उसके 10वें से लेके 17वें दिन तक उनको जो है सेक्स कोपुलेशन अवॉइड करना पड़ेगा, क्योंकि उस समय 14वें दिन कौन बाहर निकलता है? एग बाहर निकलता है, है ना। तो फर्टिलाइजेशन के चांस ज़्यादा होते हैं। तो इसका सही आंसर क्या होगा? मेंस्ट्रुएशन, फर्टिलाइजेशन या ओवुलेशन। तो करेक्ट आंसर क्या होगा? ओवुलेशन।
इस प्रक्रिया को बोलते हैं अंडोत्सर्ग। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the inner lining of the uterus where the fertilized egg implant and develop is called. कि जब यूट्रस यानी गर्भाशय की तीन भित्ति होती है, पेरीमेट्रियम, मायोमेट्रियम, एंडोमेट्रियम, तो इसकी कौन सी भित्ति में जो है वो भ्रूण को इम्प्लांट किया जाता है? सही आंसर होगा एंडोमेट्रियम। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the hormone responsible for milk production. देखो ऐसे प्रेगनेंसी के बाद में जो है वो लड़कियों में मिल्क का प्रोडक्शन होता है, तो एक हार्मोन उसके लिए रिस्पॉन्सिबल होता है, हमेशा याद रखना है, that is prolactin. ठीक है, सिक्रेशन के लिए होता है ऑक्सीटोसिन, और बनाने, मिल्क को बनाने के लिए कौन होता है बेटा? प्रोलैक्टिन। तो मिल्क प्रोड्यूसिंग हार्मोन कौन है? प्रोलैक्टिन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, in human fertilization typically occur in, human के अंदर फर्टिलाइजेशन फैलोपियन ट्यूब, रिपीट हो गया ये क्वेश्चन, एक बार पहले भी आया था। The process of shedding of the uterine lining along with the blood is known as, कि जो है मेंस्ट्रुएशन साइकिल के टाइम पे लड़कियों में ब्लीडिंग होती है, एक से पाँच दिन तक ब्लीडिंग होती है, और तुम ये मान के चलो पाँच से दस एम एल ब्लड जो है उसका हर महीने लॉस हो रहा होता है। इसी वजह से लड़कियों में इंडिया में क्या है, एनीमिया की कंडीशन है, खून की काफ़ी कमी देखी जाती है। सरकारी स्कूलों में तो तुमने देखा होगा जो आयरन की टैबलेट्स हैं वो फ्री गवर्नमेंट जो है डिस्ट्रीब्यूट कर रही है, क्यों? क्योंकि लड़कियों में खून की कमी ना रहे। तो अब ये पूछ क्या रहा है कि उस ब्लीडिंग को क्या कहते हैं, उसको कहते हैं मेंस्ट्रुएशन। क्या कहेंगे बेटा? मेंस्ट्रुएशन, ब्लीडिंग फेज भी बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the hormone responsible for the contraction of uterine muscles during child birth, कि जब बच्चा पैदा होने वाला होता है तब बच्चादानी में कितना ज़्यादा संकुचन और शिथिलन होता है, कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन होता है, जिससे कि बेबी बाहर आ सके। तो उस समय एक हार्मोन रिलीज होता है जो कि प्लेसेंटा अपरा द्वारा रिलीज किया जाता है, और उस हार्मोन को हम बोलते हैं, नाम अच्छे से याद रखना, भूलना मत, ऑक्सीटोसिन। इसको लव हार्मोन भी बोलते हैं, ऑक्सीटोसिन। ठीक है, तो इसका सही आंसर क्या होगा? ऑक्सीटोसिन। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which of the following is a S T I. S T I का मतलब क्या है? सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन या फिर डिजीज। तो इनमें से कौन है भाई? हेपेटाइटिस, इन्फ्लुएंजा, ट्यूबरक्लोसिस और मलेरिया। सेक्स करने से जो फैलता है उसे हम बोलते हैं सेक्सुअली ट्रांसमिटेड। तो सबसे ज्यादा खतरनाक तो है एड्स, लेकिन ऑप्शन में एड्स नहीं है, तो सही आंसर क्या होगा? Hepatitis B. नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the surgical method of permanent contraception in male, कि लड़कों में परमानेंट ही स्पर्म के प्रोडक्शन को, शुक्राणु के निर्माण को बंद कर दिया जाए, तो बंध्यकरण करवा दिया जाए। कुछ लड़के जो रेप केस वगैरह में इन्वॉल्व होते हैं तो सरकार उनको सजा देती है कि इसका बंध्यकरण करवा दिया जाए, तो उसमें उस कंडीशन को क्या कहते हैं ये पूछ रहा है, तो that is called, क्या बोलोगे उसको? वेसेक्टोमी।
क्योंकि ये शुक्रवाहिका वोस डिफेंसेस में होती है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, emergency contraception is effective is used within, कि भाई अगर प्रेगनेंसी हो गई है गलती से तो इमरजेंसी पिल्स के नाम से, आई पिल्स के नाम से मार्केट में दवाई आती है, अगर बहत्तर घंटे के अंदर अंदर लड़की उसको कंज्यूम कर लेती है तो प्रेगनेंसी को अवॉइड किया जा सकता है। तो वो पूछ रहा है कितने घंटे में लेनी चाहिए, तो दैट इज 72 आवर्स, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which S T I is caused by the bacterium Neisseria gonorrhoeae. कौन सा ऐसा बीमारी या फिर रोग है जो कि एक जीवाणु निसेरिया गोनोरिया से होता है? तो याद रखना गोनोरिया नाम में ही गोनोरिया आ रहा है, तो गोनोरिया एक ऐसी बीमारी है जो कि किससे होती है? जीवाणु से। जीवाणु का नाम याद रखना, कई बार पेपर में पूछा हुआ है। In which part of the female reproductive system does fertilization occur. भाई ये क्वेश्चन फिर से रिपीट हो गया, गलती से तीन बार क्वेश्चन रिपीट हो गया ये। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the surgical method of permanent contraception in female. देखो लड़कों में अगर बंध्यकरण करवाया जाए, लड़के वैसे कम करवाते हैं, इसके लिए अलग से ऑपरेशन करवाना पड़ता है। लड़कियां जैसे किसी फीमेल के दो बच्चे हो गए, तीन बच्चे हो गए, अब उसको और बच्चे नहीं करने, तो डॉक्टर क्या करती है, at the time of pregnancy ही उसका बंध्यकरण भी कर देती है। तो लड़कियों में इस प्रोसेस को क्या कहते हैं? ट्यूबेक्टोमी, क्योंकि ये कहाँ किया जाता है? फेलोपियन ट्यूब में, ठीक है। करेक्ट आंसर क्या होगा बेटा? एक सेकेंड, क्वेश्चन चला गया। फेलोपियन ट्यूब, ट्यूबेक्टोमी बोलेंगे उसको। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which contraceptive method work by inhibiting ovulation, कि ओवुलेशन को रोकने के लिए यानी अंडोत्सर्ग को रोकने के लिए कौन सा मेथड अच्छा है? कॉपर टी, कॉपर टी भी अच्छा है। इसके अलावा ओरल कॉन्ट्रासेप्टिव पिल आती हैं जिनको हम ओवुलेशन रोक सकते हैं जिनसे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which of these is not a type of assisted reproductive technology. A R T जो है इनमें से कौन सी नहीं है? आई वी एफ यूज की जाती है, आई यू आई, सेरोगेसी और हिस्ट्रेक्टोमी। हिस्ट्रेक्टोमी जो है एक मेथड है जिसमें बच्चादानी को निकाल दिया जाता है, एक तरीके का ऑपरेशन है, तो इसको हम कॉन्ट्रासेप्टिव में काउंट नहीं करेंगे, ठीक है। तो हिस्ट्रेक्टोमी इसका सही आंसर होगा डी। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, which of these in a non hormonal contraceptive method, कि जिसमें हार्मोन थेरेपी, हार्मोन यूज नहीं हो रहा, उनमें से कौन है? सही आंसर क्या होगा? कॉपर टी। कॉपर टी में क्या यूज नहीं होता? हार्मोन, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, what is the purpose of the pollen tube in plants, कि प्लांट में जो पराग नलिका होती है उसका पर्पज क्या है भाई, उद्देश्य क्या है? ऑप्शन ए है to provide support to the pollen grain, बिल्कुल भी नहीं। To protect the pollen grain during transportation, बिल्कुल भी नहीं। To help in fertilization by carrying male gamete to the ovary, कि भाई निषेचन में जो नर युग्मक बनते हैं उनको कैरी करके अंडाशय तक लेके जाने का कार्य पराग नलिका करती है, तो इस वजह से पराग नलिका। आप लोग मेरे को इसका आंसर करोगे कि पराग नलिका पराग कण की कौन सी भित्ति से निकलती है, कौन सी सेल वॉल से जो है वो पराग नलिका पोलन ट्यूब निकलती है, कौन सी भित्ति से निकलती है, ठीक है। इसका आंसर आप लोग कमेंट में करोगे। और वन सेकेंड, ठीक है, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं हम। जनरेटिव न्यूक्लियस डिवाइड फ्रॉम, कि जब नर युग्मक डिवाइड करता है तो क्या बनाता है, दो मेल गैमेट। इसका सही आंसर क्या होगा, दो नर युग्मक, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, embryo sac is located inside the, जो भ्रूण पोष होता है वो किसके अंदर होता है, स्टिग्मा, ओव्यूल, माइक्रोपाइल या स्टाइल। तो सही आंसर क्या होगा, बीजांड के अंदर होता है भ्रूण पोष, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखो, the stalk of the datura flower at its base is known as, कि दतूरा का जो स्टॉक होता है, हिस्सा होता है नीचे वाला, जिस फूल को जिससे अपन पकड़ते हैं उसको स्टॉक बोलते हैं, वो जो नीचे वाला हिस्सा होता है, लकड़ी होती है, उसको क्या कहते हैं। ऑप्शन ए देखो क्या दे रखा है, पेडिकल, कोरोला, सेपल या थैलेमस। तो उसको बेटा हम बोलेंगे पेडिकल, ये याद रखना इंपॉर्टेंट है question. The outer name for gynoecium, other name, outer नहीं अदर, देखो गाइनोशियम यानी जायांग का दूसरा नाम क्या है भाई, इसका सही आंसर होगा पिस्टिल या फिर कार्पल। हम गाइनोशियम को पिस्टिल या कार्पल भी पुकारते हैं। नेक्स्ट देखो, acrosome is filled with, acrosome तुम्हें पता है ये शुक्राणु है, ये शुक्राणु की गर्दन है, ये पूंछ है और इसके ऊपर जो है ऐसा कुछ हिस्सा पाया जाता है जिसको हम बोलते हैं एक्रोसोम। इसमें विभिन्न प्रकार के पाचन एंजाइम पाए जाते हैं ताकि जब ये अंड कोशिका को विभेदित करेंगे तो उसकी जो जोना पेलुसिडा सीमेंटिंग लेयर है उसको वो पिनिट्रेट यानी तोड़ के अंदर चले जाएं एकदम रॉकेट की तरह। तो इसका सही आंसर क्या होगा, डाइजेस्टिव एंजाइम, पाचन एंजाइम पाए जाते हैं इसमें गोल्जी काय के, ठीक है। तो देखो आज जो है हमने तीनों चैप्टर के human reproduct-, reproductive system, reproductive health और रिप्रोडक्शन इन फ्लावरिंग प्लांट, तीनों के हमने कुछ एमसीक्यूज को देखा है। इसके अलावा हम जो है और भी एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करेंगे इसकी, और कल जो है मैं लाइव क्लास में या फिर यहाँ पे लेक्चर में आपको नेक्स्ट यूनिट के एमसीक्यूज की प्रैक्टिस करवाऊंगी। तो ठीक है, कोई दिक्कत हो, कोई डाउट हो, आप लोग कमेंट में मेरे से पूछ सकते हैं, आपको ज़रूर रिप्लाई मिलेगा। Thank you, have a nice day.